हेलो दोस्तों, आज हम देखने वाले red fort Delhi का। यह है इसका टिकट काउंटर जहां से हमने टिकट ली। एक सौ चौदह रुपये की टिकट थी दो लोगों के लिए। ये इसका सामने का पोर्शन है। ये लाल किले पर लहराता तिरंगा आप देख सकते हैं। यहीं पर ही पंद्रह अगस्त को तिरंगा लहराया जाता है प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। ये लाल किले का प्राचीन कहा जाता, प्रांगण कहा जाता है इसको, जहाँ से लाल किला लहराया जाता है पी एम के थ्रू। इसके जस्ट सामने चांदनी चौक पड़ता है। ये इसका मेन एंट्रेंस गेट है जहाँ से आप एंट्री लेंगे लाल किले के लिए। ये राइट साइड में इसके आप चांदनी चौक देख सकते हैं, जैन मंदिर है चांदनी चौक का। ये मेन गेट पे आप दो तोपे लगे हुए देख सकते हैं, ये तोप आपको दिख जाएंगी। तो ये दिल्ली का लाल किला है, आप इसको देख सकते हैं। आगरा के लाल किले से थोड़ा छोटा है। इसको मुगल एम्पायर शाहजहां ने बनाया सोलह सौ अड़तीस में, क्योंकि वो आगरा से दिल्ली में राजधानी को शिफ्ट करना चाहते थे। ये मेन एंट्रेंस गेट है दिल्ली के ला, लाल किले का। ये एंट्री गेट है।
वो बाद में बनाया गया ना, वैसे कह रहा हूँ एंट्री तो वही थी, पर ये पोर्शन नहीं था जिसे पूरा उठा के ऐसे बना दिया था।
यहाँ पर अब जो लाल किला है इसमें मार्केट लगने लग गई है। बेसिकली आर्ट एंड क्राफ्ट की चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं यहाँ पर, और फीमेल्स के लिए आपको शॉल और क्या कहते हैं ज्वेलरीज की, आर्टिफिशियल ज्वेलरीज और आर्ट्स की चीज़ें ज़्यादा मिलेंगी यहाँ पर।
और और पूरा ऐसा। और मैंने बाद में पढ़ा शाहजहां ने इसको मना भी किया था कि हटवा दो, इससे सुंदरता खत्म हो जाएगी।
ये पूरी की पूरी गैलरीज आर्ट वर्क्स के लिए, फीमेल्स के लिए ज़्यादा अच्छा है।
ओ हो हो, ये मार्केट है, कुछ ले लेते हैं।
मेल्स का तो यहाँ पर कुछ भी नहीं मिलेगा। ये शॉल्स की दुकान है, ये आर्ट की चीज़ें रखी हुई हैं यहाँ पे, वुडन आर्ट्स। जैसे ही हम अंदर घुसेंगे, ये है छत्ता चौक। छत्ता चौक बेसिकली मार्केट्स के लिए था, यहाँ पर मार्केटें लगती थी पुराने टाइम में।
लाहौरी दरवाजे के अंदर पहुंचते हैं।
ये यहाँ का टनल सिस्टम है।
ये बेसिकली पूरे कॉम्प्लेक्स में ना ठंडा पानी पहुंच पहुंचाते थे, जिससे कि हवा भी ठंडी हो जाती।
बेसिकली ये पानी यहाँ पर बहा करता था पूरे लाल किले में, जो इसको ठंडा रखने में हेल्प करता था। ये पूरे लाल किले में आप देख सकते हैं, ऐसे पानी पानी के आपको नाले मिलेंगे, जिसमें पहले के टाइम में पानी बहा करता था, जो पूरे कॉम्प्लेक्स को ठंडा रखता था।
तो हवा को नमी रखने के लिए और ठंडा रखने के लिए, तो यही है।
ये अभी हम जा रहे हैं दीवाने आम की तरफ। ये जो कॉम्प्लेक्स सामने देख सकते हैं, यहाँ पर बादशाह की हेयरिंग होती थी।
ये है,
ये पूरा गार्डन जो है लोगों से भरा होता था हेयरिंग के टाइम पर।
देखो ये पूरा कॉम्प्लेक्स भरता होगा कभी।
ये जो आप गार्डन देख सकते हैं, ये सामने बादशाह दीवाने आम है। बेसिकली जो पहले के केसेस वगैरह है वो राजा के द्वारा हेयरिंग होती थी और यहीं पर ही उनका निपटारा किया जाता था। ये पूरा कॉम्प्लेक्स दीवाने आम के नाम से जाना जाता है।
हेलो पब्लिक ऑडियंस,
ये सामने आप देख सकते हैं बोर्ड दीवाने आम का।
सोलह सौ अट्ठाईस में शाहजहाँ के द्वारा लगाई। ये दीवाने आम है। ये पूरा कॉम्प्लेक्स ऊपर का एरिया है जहाँ पर मेन मेन जो अधिकारी लोग थे वो बैठा करते थे।
ये है दीवाने आम, जहाँ पर सभाएं होती थी। बेसिकली यहाँ बादशाह बैठते थे और नीचे इनके वजीर बैठा करते थे।
ये राजा का तख्त है, सफ़ेद में आप देख सकते हैं, जहाँ पर बादशाह बैठा करते थे।
यहाँ पर आम लोगों की सुनवाई होती थी। ये पूरा ग्राउंड लोगों से खचाखच भर जाता था।
और ये ऊपर के कॉम्प्लेक्स सिर्फ मेन मेन अधिकारियों को बैठ। ये सामने का पोर्शन है जो पार्क देख सकते हैं, यहाँ पर आम लोग भरे रहते थे।
ये पूरा का पूरा ग्राउंड मैदान, और यहाँ पर मेन मेन लोग जो दरबार के होते थे, वजीर, बेगम ऊपर की तरफ बैठा करती थी जालों में, पूरी कार्रवाई देखी जाती थी।
हेयरिंग के टाइम पर दोनों तरफ लोग होते थे। ये बादशाह शाहजहाँ का तख्त है। ये खिड़कियों से रानियाँ देखा करती थी, दोनों तरफ खिड़कियाँ, ये रानियों के लिए होता था।
यहाँ बादशाह शाहजहां बैठा करते थे और यहाँ नीचे वजीर बैठा करते थे।
ये नीचे के टेबल वजीर के लिए होती थी, जो प्राइम मिनिस्टर कहते थे उस टाइम के। जो ऊपर का तख्त होता था, तख्त हिंदुस्तान होता था, उस पर शाहजहाँ बैठा करते थे ऊपर की तरफ।
ये रहा पूरा का पूरा शाहजहां का तख्त, तख्ते हिंदुस्तान।
ये एक सुरंग है जो लाल किले में ही बनी हुई है। इसको कहा जाता है कि आगरा में जाके खुलती है, बट ऐसा है कि ये सुरंग पीछे जाके यमुना में खुलती है। तो बादशाह को कभी भी आगरा जाना होता था, इस सुरंग के थ्रू पीछे वो यमुना में जाते थे और यमुना में जाकर वो बोट के थ्रू आगरा जा पाते थे। ऐसा नहीं था कि सुरंग थी, ये बोट के थ्रू आगरा का टनल उनका जुड़ा रहता था। तो पानी के रास्ते से वो यमुना के थ्रू आगरा चले जाते थे। ये जगह है दीवाने खास या फिर खास महल भी कह सकते हैं। ये केवल राजा के यूज़ में होता था। सामने का पोर्शन जो देख सकते हैं वाइट मार्बल्स का जो बना हुआ है, ये यहाँ से शुरू हो जाता है खास महल। खास महल बेसिकली राजा के ही पर्सनल पर्पस के लिए होता था। यहाँ पे केवल मेन मेन राजा रानियों का ही आना अलाउ होता था। यहाँ पर आम आदमी किसी के आना परमिशन नहीं होती थी। खास महल बेसिकली तीन तीन कमरों के सेट्स हैं, ये देख सकते हैं आप। बिल्कुल संगमरमर से पूरा इसे बनाया गया है, देखने में बहुत ही सुंदर है अभी भी। इसमें जो पत्थर लगे हुए हैं और जो आप आर्ट एंड क्राफ्ट देखेंगे बहुत ही अच्छा लगता है देखने में आज भी। इसकी छतें जो होती थी पहले के ज़माने में कहा जाता था पूरे हीरे मोतियों से लगी हुई थी। बाद में जब नादिर शाह ने भारत पे हमला किया तब वो यहाँ से इसको ले जाया गया, यहाँ से काफ़ी कुछ। बाकी बाद में ब्रिटिश अंग्रेज जो थे वो ले गए चले गए इसकी। पर अभी भी दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर है। यहाँ पे केवल रानियाँ और राजा अपने पर्सनल यूज़ के लिए जो भी यूज़ करते थे। इसके अंदर स्विमिंग पूल्स भी है, पीछे की तरफ यमुना बहती है। तो ये पूरा का पूरा एरिया बहुत अच्छा हवादार रहता होगा उस टाइम पर। ये पीछे की तरफ आप देख सकते हैं वहाँ यमुना बहती है। ये तीन तीन कमरों के दो सेट्स हैं अलग अलग, एक इस साइड है एक दूसरी साइड है।
ये बेकार है पूरी भाई, देखने में तो तमीज से देखने में।
अभी तो सही से मेंटेन भी नहीं है लाल किला।
उठाते कैसे थे?
ये है नहर बहिश्त, इसका यूज़ किया जाता था। पीछे यमुना थी, यमुना से ढैकली सिस्टम कहा जाता था, जिससे बैलों के थ्रू पानी को ऊपर चढ़ाया जाता था।
उठाते कैसे थे यही बताओ, कैसे उठाते होंगे ये बोलो तो पहले ढेक।
फिर उस ऊपर आए हुए पानी को इन टनल्स के थ्रू पूरे लाल किले में सर्कुलेट किया जाता था, जिससे पूरा लाल किले का कॉम्प्लेक्स ठंडा रहता था और अंदर के वातावरण में हवाएं बिल्कुल ठंडी होती थी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Please like and subscribe.